शिवार शिवाम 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 जटा कवी गलजल प्रवाह पावितस्तले गलेव लंब लंब लंबितां भुजंग तूंग मालिकां दमड़ मड़ ओम सर्वे विवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रानी पश्यंतु मा कश्यतु भाग पवी यह spiritual products आपको shivago.com पे authentic और genuine मिलेंगे नमस्कर आप सबका हमारे चैनल शीमत होम रेमेडिस पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे विश्यू के सबसे खतरनाग जौला मुखियों के बारे में देखे जौला मुखिय एक सुईवे दानव की तरह होता है यह कभी कभी ही जागते हैं और जब जागते हैं तो आसपास के लोगों पर कहर बरबा देते हैं और फिर शान्त हो जाते हैं दुनिया के करे इसे जौला मुखिय हैं सिर्फ लेकिन अमेरिका में ऐसे दरजनों सक्रिय जौला मुखिय हैं लेकिन इन में से कुछ तो बहुत ही जादा खतरनाक हुते हैं। जॉला मुख्यों को प्रकृति का रोश का प्रतीक माना जाता है। जॉला मुख्य की ताकत का परदर्शन करने वाले घटनौ में से एक 79 इस्वी में मौंट वेसुवियस का बिसफोट है। यह अभी भी सबसे विनाशकारी और हानीकारे एक बिसफोटों में से एक के रूप में जाना जाता है। बिसफोट से ना केवल पॉम्पी और हरनाकुलम के पूरे शहर का विनाश हुआ बलकि इससे बड़े पैमाने पर नुक्सान हुआ था। और पृत्वी पर लगबग पंदरा सौ सक्रिय जौलम की हैं और इसमें केवल वही शामिल हैं जो पृत्वी की सतह पर हैं। बिसेश रूप से पैसिफिक रिंग और फायर के आसपास कई और पानी की नीचे भी हैं। और इन में से लगबग सौ दुनिया भर में जाने जाते हैं। तो चली मैं उन्ही के बारें बताने जा रहा हूँ जो सबसे खतरनार हैं। एक है मौना लुआ यह हवाई में हैं। हवाई में मौना लुआ जौलमों की ना केबल सबसे सक्रिय हैं। बलके प्रिथी पर सबसे बड़ा जौला मुकी है और एक लोग प्रिये प्रियाटनस्थल है और बिविन ने बैग्यानिक अधिनेों का हिस्सा भी ये लगबग साथ लाक वर्सों से लगातार पस्फुट ही थो रहा है और इसके सबसे हालिया बिस्फुट उनीस सो चौरा सी में हुआ था जौला मुकी में लावा परवाह का व्यापक नेटवर्क है जो आसपास रहने वाले समदाओं के लिए खत्रा है उनीस सो पचास में एक पूरे गाउं के लावा दोरा नश्ट कर दिया गया था उसके बाद पोपो कटे पेटल ये मैक्सिको में है ये जौला मुकी पांच हजार चार सो बावन मिटर उचा है और अच्तधिक सक्रिय जौला मुक्यों में से एक है और यही कारण है कि इसकी मॉनिटरिंग लगातार की जाती है ये मैक्सिको सिटी से दच्छनपूर में करीव सतर किलोमिटर दूर है और अगर ये बिसफोट हुआ तो करीव दो सो पांच कडोर लोग प्रभावित हो जाएंगे सार उनिस सो चौरानवे के बाद ये सक्रिय हो गया है और इससे राक और लावा निकलते रहते है इसके बाद हम आगो बताते हैं आइसलेंड करा एक जाला हम की है और उसका नाम है आइस फजल जोकूल ये जाला मुकी आइसलेंड के छोटे छोटे आइस कैप्स के हिससा है 2010 में इसके बिस्फोर्ट ने दुनिया को पीछे छोड़ दिया और इसके बिस्फोर्ट की राक से पूरे यूरोप और उत्री अमेरिका में हवाई यत्र अबादित हो गई 2000 एगारा तक जॉला मुकी को निस्क्रिये माना जाता है उसके बाद का जॉला मुकी है कोलिमा जॉला मुकी है और जलिस्को और कोलिमा की सिमा पर स्थेतै है 2015 और 2016 में इसकी राखों के फ़वारे की वज़े से आसपास के जो इलाके हैं वो खाली करा दिये गए थे फिर इटली का माउंट वेसुवियस है इटली में है इस जॉलमुकी का अस्थान हुआ है जो इस जॉलमुकी वो खतरनाग बनाता है माउंट वेसुवियस नेपल से शहर से सिर्फ नौ किलोमेटर दूस से थे जो इस दुनिया में सबसे घनी आवादी वाला जॉलमुकी चित्र बनाता है यह 79 एसुई में संभवता सबसे विनाशकारी जॉलमुकी बिसफोर्ट के कारण के लिए भी जाना जाता है अब इसमें राक और लावा के धीर सारे कॉम्पई और हर्णा कुलम को दफनाया था और यह 20 वर्सों के विसफोर्ट चकर है माउंट वेसुलियस डेंजरिस है उसके बाद तूरी आलबा जॉलमुकी यह कोस्टा रिका में है तूरी आलबा कुश्टा रिका के बीचो बीच में जॉलमुकी उस्थित है और यह कैलिफोर्णिया के सैन जोस शहर के करीब 60 किलोमिटर दूर है सप्टेंबर 2016 में इसमें भ्यानक विसफोर्ट हुआ था जिसके बाद आस पास के शेहरों पर राक के पादल चांगे थे फिर कांगो में उसका नाम है माउंट निर्गोंगो इस सक्रिय जॉलमुकी में सबसे बड़ा लावा जील है जो दो किलोमिटर चोड़ी है और यह कांगो के विरूंगा नैशनल पारक में सदित है एक और जॉलमुकी के साथ यह अफ्रीका के जॉलमुकी बिसफोर्ट के 40% के लिए जम्मेदार माना जाता है और यह आसपास के समिदावगे के लिए एक महत्रपूर्ण खत्रा है क्योंकि यह द्रव लावा की एक बड़ी जील को वेहन करता है फिर कॉलम्बिया में है ग्लैरस कॉलम्बिया का सबसे सक्रिय जॉलमुकी माना जाता है और यह नरीनों में उस सित है 1993 में हुए हलके बिसफोर्ट में वेग्यानिक के एक समो और प्रेटिको की मौत हो गई थी और उस सभी जॉलमुकी के क्रेटर के अंदर थे उसके बाद है फिलिपिन में ताल जॉलमुकी ताल जॉलमुकी ताल जील के पास एक दुर्व परस देता है और यह मनीला से 30 मिल की दूरी पर है और 1572 के बाद से 33 बार बिसफोर्ट हो चुका है और बिसफोर्टो के दौरान काफी आकस्मिक दर हुई है और इसलिए अब किवल दूर से देखने की अन्रमती है उसके बाद एक और है जो अलमुकी जो मैं आपको बिता जिता हूँ वो एक्वडोर में है और उसका नाम है कोटो पाकसी कोटो पाकसी 5,897 मीटर उंचा जो अलमुकी है जो देश की राज़धानी क्वेटो से करीब 50 किलोमेटर दूरी उस से थे इसमें सबसे भियानक बिसफोट 1887 में हुआ था वही साल 2015 में एराकों के घने बाद निकलने लगे जिसके बाद से देश में एलर जारी कर दिया गया था एकवडोर में ही एक और जो अलमुकी है जिसका नाम है तुन गुरा हुआ यह जो अलमुकी 5,099 मीटर गुचा है और वह एकवडोर की राजस्थानी क्विटों के दर्क्षिन करिव 180 किलोमेटर दूर है और यह साल 1999 से 1999 से सक्रिय विस्थिति में है उसके बाउद है माउंट मेरापी यह इंड़नो इश्या में है यह जो अलमुकी इंड़नो इश्या का सब से सक्रिय जो अलमुकी है और इसने दुनिया के किसी अन्य जो अलमुकी की तुलना मैधी के लावा प्रवाह कर उत्पादन किया है यह 1548 से नियमित रूप से प्रस्फुटित हो रहा है और माना जाता है कि इसके बिस्फोट के कारण माताराम का सामराज जिनस्ट हो गया था वह योग्या कारता शहर के कुछ ही मिल की दूरी पर है और इसलिए इसकी निवासियों के लिए एक महत्पून खत्रा है 2010 में विस्फोट में लगबख 400 लोग मारे गए थे और कई लोग बेगर हो गए थे उसके बाद है कुलम्बिया में गल्रस कलेरस कुलम्बिया में एकवडोर के साथ सीमा के पास देते यह अब एक लाग वर्सों से इस फुर्ट हो रहा है और इसका पहला विस्फोट 1580 में दर्श किया गया था और तब से लगातार इसका च्छरन हो रहा है यह पास के शहर पास्टो की लिखत रहा है जो इसके पुर्वी ड़नान की नीचे स्थे थे ऐसा सूचा गया था कि 1978 में निस्क्रिया हो गया था लेकिन बाद में केवल दस वर्सों में समाप्त हो गया अथार्थ 1988-1993 में आउजीत एकदसक्स की जॉला मुकी सम्मेलन के दौरा इसके आस्चर जनक बिस्फोट ने छे विग्यानिकों और कुछ परेड़कों को माड़ा था उसके बाद जापान का है सकुर अजीमा सकुर अजीमा एक सक्रिय जॉला मुकी है जो एक ड्रिप था इससे पहले लावा प्रवाह ने इसे जापान के उसुमी प्रायदिप से चोड़ा था और यह 1955 से प्रतेग वस्त नश्ट हो रहा है उसके बाद का जॉला मुकी पेरू में है उसका नाम है उबीनस यह पेरू के सबसे सक्रिय जॉला मुकी है जिसके सक्त निग्रानी की जाती है साल 2006 से 2009 के बीच इसमे अधिक सक्रियता दर्श की गई है जॉला मुकी के आजबास दसलाक्ट लोग रहते हैं और साथ ही कही अमारत भी आसपास है उसके बाद है पापुआ नियू गिनी में उसका नाम है उलावन उलावन दुनिया के सबसे सक्रिय जोरोक मुक्यों में से एक है और इसमें बाइस बड़े बिस्फोट हुए है जो सत्रा सो के बाद से दर्श किये गए है ममुली बिस्फोट और जट की निमीत रूप से होते है जोला मुक्य के बारे में मुक्य खत्रा इसकी संराचनत मक अखंड़ता है और जोला मुक्य के बारे में मुक्य खत्रा वही है यदि एक बड़े पतन की घटना होती है तो परिणामों बिस फोर्ट से सेंखडो वर किलोमेटर भूमी का विनास हो सकता है उसके बाद है चिली में विल्रिका चिली में करीब 95 सक्रिय जौला मुकी है और उन्हें से विल्रिका 1847 मिट रूचा है और वो सबसे सक्रिय जौला मुकी है उसके बाद छिली में एक और है कल्बियुको चार दिसक के बाद 2015 में कल्बियुको फटा था और फटने के पहले से उमीद नहीं थी इसके फटने के बाद सरकार ने रेड अलब चारी किया था और 4000 से जादा लोग वहां से निकाले गए थे तो ये खतरनाक जोला मुख्यों में से हैं तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद